किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल। कभी आपने सोचा है कि कोई इनऑर्गेनिक कंपाउंड हो यानी अकार्बनिक यौगिक हो और वो ऑर्गेनिक खेती में यानी जैविक खेती में प्रयोग होता हो? जी हाँ, हम बात कर रहे हैं हाइड्रोजन परोक्साइड की, जिसका फार्मूला है H2O2। किसान साथियों, हमारे जो पेड ग्रुप है उसमें एक चर्चा आरंभ हुई कि हाइड्रोजन परोक्साइड का प्रयोग किस प्रकार कर सकते हैं और किन-किन चीज़ों में इसका प्रयोग करना चाहिए और ये किस प्रकार कृषि में सहायक है और जैविक में इसका प्रयोग उचित है या नहीं है। वैसे तो आप YouTube पर जाएंगे, इस पर बहुत सारी वीडियो मिलेंगी, लेकिन वो सब वीडियो अंग्रेजी भाषा में हैं और अधिकतर यूरोपियन कंट्री या अमेरिका की हैं जो गार्डनर प्रयोग करते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि हाइड्रोजन परोक्साइड का कृषि में किस प्रकार उपयोग कर सकते हैं और कहां-कहां आपको इसका उपयोग करना चाहिए। किसान साथियों, ये विषय थोड़ा लंबा है और मैंने इसे दो भागों में डिवाइड किया है। प्रस्तुत है पहला भाग। यहाँ पर मैं ये बताना उचित समझूंगा कि मेरे ग्रुप में एक हैं एडवोकेट अमित भाटी जी। अमित भाटी जी गांव अमरेडी, जिला जींद और राज्य हरियाणा के रहने वाले हैं। जब हमारी चर्चा हो रही थी तो मैंने उन्हें कहा कि आप इस पर एक नोट बनाइए और जिस पर मैं एक वीडियो बनाऊंगा। किसान साथियों, उन्होंने जो मुझे नोट भेजा है वो बहुत ही अच्छा नोट है और ये पाँच या छः पेज का है, जिसमें उन्होंने बिंदुवार प्रत्येक चीज़ का विस्तृत विवरण दिया है। चूँकि ये अंग्रेजी में है इसलिए मैंने इसका हिंदी रूपांतरण किया और फिर उनसे चेक कराया और आज मैं ये वीडियो प्रस्तुत कर रहा हूँ। किसान साथियों, ये हिंदी और अंग्रेजी के दोनों लेख हाइड्रोजन परोक्साइड पर आपको हमारी वेबसाइट अमेजिंगकिसान डॉट कॉम पर मिल जाएंगे। जैसे ही दूसरा भाग प्रकाशित होगा तभी ये दोनों अवेलेबल होंगे। आइए अब हम बात करते हैं भाग एक में। किसान साथियों, आपने सुना होगा कि हाइड्रोजन परोक्साइड एक केमिकल दवाई है जिसमें के हाइड्रोजन और Oxygen के दो-दो अणु मिलते हैं और ये किस काम में अधिकतर प्रयोग होता है? ये प्रयोग होता है चिकित्सा कार्यों में, जो कीटाणुनाशक का काम करते हैं उसके लिए इसका प्रयोग करते हैं। आपने देखा होगा कि कभी-कभी जब आपके कोई गहरी घाव हो जाता है तो आपका चिकित्सक वहाँ पर एक ट्रांसपेरेंट द्रव डालता है और उसमें झाग से आते हैं, वो हाइड्रोजन परोक्साइड होता है जो घाव साफ करने के काम आता है।
तीसरा है, ये बैक्टीरिया और फंगस से जो रोग होते हैं उनको भी दूर करने के काम आता है। और चौथा है कि जो चिकित्सा में उपकरण होते हैं या कोई भी आप उपकरण ले लो जिसे कहीं आपको स्टेरिलाइज करना हो, कीटाणु रहित करना हो, तो आप इसे लगा लीजिए और इससे वो कीटाणु रहित हो जाता है, जिसका चिकित्सा में बहुत प्रयोग होता है। ये तो हुए इसके सामान्य प्रयोग। अब आइए चलते हैं कृषि की ओर। जरा थोड़ा नज़र दौड़ाइए। ये मेरा अमरूद का पेड़ है, ये ताइवान पिंक ग्राफ्टेड है जो जयसरी नर्सरी से लाया था। देखिए कितना अच्छा अमरूद है, इसमें ये लगा है। ये डेढ़ वर्ष का पौधा है। और ये मेरा जो इंटरक्रॉपिंग है, मैंने सरसों ली हुई है इसमें। ये देखिए, ये पूरी जैविक सरसों है और इसकी बराबर में भी एक खेत है। तो इस वीडियो को मैं जैविक में दिखाने के लिए और कृषि में उपयोग के लिए इससे उपयुक्त स्थान मुझे नहीं लगा। किसान साथियों, अब देखते हैं कि ये कृषि में किस प्रकार लाभदायक है। पहला है, आपको ये समझना होगा कि जब भी हम कोई दवाई बताते हैं, आपने कोई समस्या बताई, हमने दवाई बताई और आपने दवाई डाल ली, नहीं, आपको थोड़ा इसका समझना भी चाहिए। वो मैं हाइड्रोजन परोक्साइड के बारे में आपको समझाता हूँ। यह पानी और Oxygen से बना एक यौगिक पदार्थ है जिसमें दो भाग हाइड्रोजन और दो भाग Oxygen होते हैं। जब ये विघटित होता है तो इसमें से पानी निकलता है और Oxygen निकलती है। जो एक भाग Oxygen का एक अणु होता है वो हमें इसमें एक्स्ट्रा मिलती है। क्योंकि पानी में दो भाग हाइड्रोजन के होते हैं, यानी दो अणु हाइड्रोजन के होते हैं और एक अणु उसमें Oxygen का होता है, H2O यानी पानी। अब देखिए कितनी मजे की बात है, पानी भी एक इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, लेकिन यह ऑर्गेनिक में है। चूँकि पानी के बिना जीवन नहीं हो सकता, इसलिए इसका प्रयोग भी ऑर्गेनिक या जैविक खेती में सही माना गया है। अब किसान साथियों, हम ये देखते हैं कि ये पौधों में किस प्रकार सहायक होता है। किसान साथियों, जो इसमें जब ये विघटित होता है हाइड्रोजन परोक्साइड, तो इसमें हमें एक भाग पानी मिलता है और आप जानते हैं कि पानी किसी भी जीवित पदार्थ या जीवित वस्तु के लिए एक रामबाण दवाई है, बिना उसके वो जीवित नहीं रह सकता। लेकिन जब ये विघटित होता है तो इसमें हमें एक एक्स्ट्रा यानी अलग से एक अणु Oxygen का मिलता है और ये Oxygen हमारे पौधों के लिए बहुत ही रामबाण का काम करती है।
Oxygen कैसे करती है कि जो हमारे पौधों की जड़ें होती हैं, Oxygen उन्हें जो ज़मीन में पोषक तत्व होते हैं उनको ग्रहण करने में सहायता करती है। आप ध्यान रखिए, अगर किसी का दम घुटने लगे तो हम कहते हैं इसे Oxygen की कमी हो सकती है। इसी तरह से पौधों की जड़ों में जब कुछ बैक्टीरिया या फंगस अटैक करते हैं यानी आक्रमण करते हैं तो पौधों का भी सांस घुटने लगता है। और जब हम उसे हाइड्रोजन देते हैं तो उसमें उसे पानी तो मिलता ही है और उसमें उसे Oxygen भी मिलती है, जिसकी वजह से पुनः वह अवरोध खत्म हो जाता है और पौधों में सांस आ जाता है और पौधे ठीक होने लगते हैं। अगर हम इसे ज़मीन में एक संतुलित मात्रा में दें पौधों की जड़ों में, तो हमने ये देखा है कि यह प्रमाणित हुआ है कि उससे पौधों की वृद्धि में तेजी होती है, क्योंकि ये जड़ों के विकास में सहायक होता है। ये हुई चार बातें जो मैंने आपको बताई कि कृषि में किस प्रकार ये सहायक होगा। अब आप एक बात और सोचिए, क्या कभी आपने सोचा है कि जब बारिश होती है, बारिश में पौधे तेजी से क्यों चलते हैं? सबको पता है, अगर नहीं पता तो मैं बता देता हूं कि बारिश के पानी से हमें नाइट्रोजन तो मिलती ही है, हमें इसमें hydrogen peroxide भी मिलती है और उसमें से हमें पानी और Oxygen का अतिरिक्त ये अणु मिलते हैं। और जब ये मिलेंगे तो पौधों में पत्तियों पर पड़ेंगे और आपकी जड़ों में भी जाएंगे और वहाँ पर ये जड़ें के फैलने में आपने देखा होगा बहुत तेज़ी से बरसात में पौधे वृद्धि करते हैं, तो इसके कारण ही ये वृद्धि होती है, क्योंकि ये बारिश के पानी में भी पाया जाता है। आइए अब हम बात करते हैं कि कृषि में कुछ मुख्य उपयोग क्या हैं इसके। पहला है भूमि में हवा का संचार बढ़ाना। ये कैसे है कि इसमें जो मौजूद, जब हम इसे जड़ों में देते हैं ड्रिंचिंग के माध्यम से, तो ये इसके जो एक अलग से इसमें एक्स्ट्रा अणु होता है Oxygen का, यह जमीन में उसकी मात्रा बढ़ाता है और इसके कारण जब Oxygen अधिक मिलेगी, एक्स्ट्रा मिलेगी, तो उसके कारण उसकी जड़ों का विकास होता है और मिट्टी जो होती है वो थोड़ी भुरभुरी हो जाती है। इसीलिए कहते हैं कि अगर इसका उपयोग भारी मिट्टी या सख्त मिट्टी में करा जाए तो ये जड़ों को बढ़ने में सहायक होता है और फलस्वरूप पौधे की वृद्धि। इसका दूसरा प्रयोग है वो जड़ और तना गलन में। आपको पता होगा कि फाइटोपथोरा नामक एक बीमारी होती है, जो कि आप जानिए कि जड़ का गलन और तने का गलन होता है, जिसमें के पौधा बहुत जल्दी ही आपका मरणासन अवस्था में आ जाता है अगर ये हो गया।
तो जो ये क्यों होता है कि अधिकतर जो हम पानी देते हैं, जो लोग फ्लड से पानी देते हैं और बहुत पानी भर दिया या जहाँ पर पानी रुक जाता है, तो वहाँ पर नमी की मात्रा बहुत अधिक हो जाती है और नमी की मात्रा अधिक होने से पौधों की वृद्धि प्रभावित होती है, चूँकि इससे Oxygen की कमी हो जाती है। जैसे कि वो किसी का गला चोक कर दे और हमें उसे सांस की कमी हो जाए तो Oxygen की कमी हो जाए, यही कार्य पौधों में भी होता है और पौधे कभी-कभी मर भी जाते हैं। तीसरा, और अगर हम इसमें hydrogen peroxide दें ऐसी अवस्था में, तो इसके प्रयोग से जो फंगस के कीटाणु हैं वह तेज़ी से ख़त्म होंगे और रोग को फैलने में भी वो बहुत सहायक होते हैं। तो इस अवस्था में आप hydrogen peroxide का प्रयोग कर सकते हैं। एक रोग है उकटा रोग यानी विल्ट रोग। विल्ट रोग में क्या होता है कि जो पौधे की जड़ें हैं वो एक तरह से भोजन लेना बंद कर देती हैं। आपने खाद अधिक दिया या आपने कुछ अचानक कोई परिवर्तन आया तो आपकी जड़ों का Oxygen, जो जड़ों जो भोजन लेती हैं और भोजन लेने के लिए उन्हें Oxygen चाहिए, वो अवरुद्ध हो जाती है। तो आपने देखा होगा कि दो तीन दिन में ही पौधा सूख जाता है, चूँकि वो भोजन ऊपर नहीं पहुंचा पाता। अगर हम उसमें एक संतुलित मात्रा में hydrogen peroxide देते हैं पानी में मिलाकर, तो हमें अतिरिक्त Oxygen की वजह से उस जो दम घोटू वातावरण है उसको वो कम करती है और हमारे पौधे में भोजन का संचार होने लगता है। और अगर आपने समय रहते एक या दो दिन में ही ये कार्य कर दिया तो आपका पौधा बच जाता है। इसीलिए किसान साथियों, मैं कहता हूँ कि आप अपने बाग में जल्दी जल्दी जाया करें, एक हफ्ते से ज़्यादा मत करें। और शुरू के पहले दो साल में तो कम से कम तीन दिन में एक बार आपको बाग में अवश्य विजिट करना चाहिए। अगर हम hydrogen peroxide की ड्रिंचिंग करते हैं तो ड्रिंचिंग से फिर वही होता है कि एक अतिरिक्त Oxygen का अणु मिलता है जो कीटाणुओं को ख़त्म करता है। तो ये न कि जो फंगस या कीटाणुओं से होने वाली बीमारी को कंट्रोल करता है, बल्कि आपके पौधे की सहायता भी करता है। एक और काम है इसका, इसका काम है बीजों के अंकुरण में। अब बीजों के अंकुरण में क्या होता है, अगर आप hydrogen peroxide में बीजों को भिगोएंगे तो क्या होगा, आपने देखा होगा कि बीजों की जो ऊपरी सतह होती है वो थोड़ी सी सख्त हो जाती है और इसके अंदर जितने भी पोषक तत्व हैं सारे के सारे अंदर ग्रहण होते हैं।
और इस ये hydrogen peroxide उस परत को हल्की करेगा और Oxygen के कारण जो पोषक तत्व हैं उनसे पौधे का विकास में सहायक होगा, उसकी जड़ जल्दी निकलेंगी, उसका अंकुरण होगा और वो जल्दी से पौधा बनेगा। दूसरा, अगर आप भिजोए भिगोएंगे तो जो भी जब जड़ निकलेगी तो उसके आसपास अगर कोई भी, चूँकि बीजों का बीजोपचार किया हुआ हमने hydrogen peroxide से, तो ये जो पर्टिकुलरली फ्यूजेरियम टाइप की फंगस हैं, इनको कोई भी बीमारी, फंगस की बीमारी जैसे फ्यूजेरियम है और जो बैक्टीरियल होती है, तो ये पौधे की उन कई बीमारियों से जो फंगस या बैक्टीरिया के कारण होती है उनकी रक्षा करता है। एक अंतिम भाग कि यह जब हम इसको ड्रेंचिंग के माध्यम से देते हैं तो ड्रिंचिंग के माध्यम से देने पर जो जड़ों में अतिरिक्त Oxygen गई, पानी तो मिला ही, अतिरिक्त Oxygen गई, तो आपकी जड़ों का विकास होगा। यहाँ पर इसके दो कार्य हैं। पहला कार्य है कि ये जो कीटाणु या फंगस से जो रोग है उनको ख़त्म करेगा और पौधे को अतिरिक्त Oxygen मिलने से जड़ों का समुचित विकास होगा और जब जड़ों का अच्छा विकास होगा तो पौधे की वृद्धि भी अधिक होगी। किसान साथियों, अगले भाग में मैं बताऊंगा कि इसको ये बाज़ार में किस फॉर्म में मिलता है और कितने प्रकार से मिलता है और इसका प्रयोग आपको किस प्रकार करना है। इसीलिए इंतज़ार कीजिए इसके भाग दो का। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट में मुझे अवश्य बताएं। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।